लोग तयारी शुरू करते हैं मैंने देखा शुरुवात में इतना पढ़ना शुरू करते हैं पहले दिन से 10 गंटा 15 गंटा अराम से आपको पता नहीं आपको लगता नहीं कि यह पेट है ना हजम करना होता है कि सिर्फ अंडरलाइन करना नहीं होता है मैंने 98 परसेंट स्टूडेंटों को देखा है वो किताब को अंडरलाइन करने को पढ़ा ही मानते हैं अपना स्वा मूल्यांकन करना बहुत बड़ी बात होती है सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन कभी-कभी ऐसास होता है हमें कि हम बहुत काम कर रहे हैं कुछ होता नहीं उस वक बात समझ में आ रही ना इस चमता यहाँ की जो डाइज़्ेशन चमता है यह दिखाई नहीं पढ़ती न यह दिखाई पढ़ता है अब यह चमता व्यक्से स्टौंग कैसे होगी बदा प्यारा फार्मूला इसकेंड फार्मूला चमता बढानी है मन की हजम करने की बहुत प्यारा जो कि फिर 98% लोग नहीं करते तुम बिना सोचे पढ़ सकते हो तुम बिना सोचे पढ़ सकते हो बिना सोचे लिख नहीं सकते एक formula है 20 pages per day आप लिखिए आप किसी भी coaching जाते हैं कहीं भी जाते हैं कोई topic खतम होता उस topic को आप कम से कम पांच बार लिखिए अब पढ़ने की आदत छोड़िए लिखना शुरू करिए जितना आप लिखेंगे उतना सोचने की छमता या हजम करने की छमता डवलप होगी तीन महीने 90 दिन का कोर साहिए तीन महीने अगर 20 पेजस लिख ले गाए तो तुम बिलीव नहीं करोगे कि तुम्हारे सोचने की छमता कितनी डवलप हो जाएगी हजम करने की छमता कितनी डवलप हो जाएगी हम coaching किस लिए जाते हैं इसी लिए जाते है coaching और college में बहुत फर्क है college आप पढ़ने के लिए जाते है coaching आप सीखने के लिए जाते है जितने लोग coaching जाकर परिशान होते हैं वो वो लोग है जो coaching पढ़ने के लिए गए अगर coaching भी पढ़ा रही है और college भी पढ़ा रही है तो फिर दोनों में फर्क का है यह दूसरी चीज अपना मुल लियांकान अपनी ताकत को समझना कि मेरा मेरा potential level क्या है क्लास खत्म हुई आप घर गाए आप जित जो ढ़ाई घंटा पड़ा है उसको करने की कोशिश करूं संभवना है कि आप सिर्फ 30% लिख पाएंगे शायद कुछ लोग तो 10% भी नहीं रिकॉल कर पाते